दोस्तों स्वागत है आपके अपने चैनल Civil Site Visit में। दोस्तों आज का वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट और इंटरेस्टिंग है। क्यों? क्योंकि जो हमारी प्रैक्टिकल ट्रेनिंग की सीरीज स्टार्ट हुई है तो उसी का पार्ट थर्ड है ये, जिसमें हम बताएंगे कि जो ठैया होता है, जब Plaster को काट कोने में, मतलब हर दीवार पे पूरा रूम जो हम बनाएंगे वो प्रॉपर Plaster उसमें हो। जब भी हम नापें तो हमें वो बराबर काट कोने में मिले रूम। तो उसका फुल प्रोसीजर मैं आपको बताने वाला हूँ, आपको पूरा बताऊंगा कि कैसे हम करते हैं। और एज ए साइट इंजीनियर आपका काम है, जब आप साइट पे जाओगे ये चीज़ आपको करवानी पड़ेगी और चेकिंग भी करनी पड़ेगी। तो ये वीडियो कंप्लीट देखना, जो फ्रेशर्स हैं, जो एक्सपीरियंस है, जिनको नहीं आता है कि ठैया कैसे मारते हैं, तो ये वीडियो उनके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है। एक फ्री इंटर्नशिप लगा लो इसको, क्योंकि इसमें नॉलेज ही नॉलेज है। देखो पहले मैं आपको बताऊँगा ऐसे पूरा प्रैक्टिकली कि हम कैसे करते हैं, क्योंकि ये प्रैक्टिकली समझना थोड़ा टफ हो जाएगा आपके लिए। तो मैं इसको फिर वीडियो के थोड़े टाइम बाद मैं इसको फिर थ्योरेटिकली बताने वाला हूँ। थ्योरेटिकली एकदम आपके माइंड में घुस जाएगा। तो देखो सबसे पहले क्या करते हैं हम, दो डोरी इसमें चाहिए होती हैं। ये सामने आप देख रहे हो जो डोरी, लाइन डोरी, इनको हमें सेट करना होता है दोनों दीवार, मतलब पूरा हमारा रूम कैसे होता है, स्क्वायर शेप या रेक्टेंगल शेप। तो एक साइड छोटी वाली साइड पकड़ लेना है, एक बड़ी वाली साइड, दोनों तरफ डोरी मार देनी है मापी करके। देखो ऐसे प्रैक्टिकली पॉसिबल नहीं होगा, नहीं समझोगे आप। तो अभी मैं क्या करता हूँ, आपको पहले समझा देता हूँ थ्योरेटिकल, फिर उसके बाद वीडियो दिखाऊंगा आपको, तो फिर आप इजीली पकड़ लोगे, इजीली समझ जाओगे।
देखो इसमें कोई ज़्यादा टेक्नोलॉजी तो नहीं लगने वाली है, सिंपल फंडा होने वाला है। तो मैं बता देता हूँ। देखो सबसे पहले आपका रूम कुछ ऐसा दिखेगा आपको। तो आपको क्या करना है, प्रोसीजर वाइज फॉलो करते जाना। ये यहाँ पे हम एक नेल मारते हैं, खिल्ली हम जिसे बोलते हैं, एक यहाँ खिल्ली हम मारेंगे। फिर हमारी क्या डोरी रहेगी, जो डोरी आती है लाइन डोरी, जो आपने साइड पे देखी। ऐसा करता हूँ साइड पे आपको वीडियो भी दिखता जा रहा होगा इसके साथ साथ में, तो आपको ईजी होगा समझना। एक डोरी ऐसे मार दी, वो कितने पे मारी हमने, ये मारी यहाँ से लेके यहाँ तक हमने मार दी एक मीटर पे। फिर हमने मारी ये यहाँ से लेके यहाँ एक मीटर पे। वीडियो लंबी होगी यहाँ, थोड़ा सब्र करना। फिर हमने क्या करना है, ये रूम है ऐसे सीधा है हमारा, फिर एक खिल्ली हमने यहाँ मार दी, यहाँ से यहाँ, ये ये हमारी एक डोरी बांध दी हमने यहाँ भी, ठीक है। ये यहाँ से यहाँ है दो मीटर, यहाँ से यहाँ भी कितना है दो मीटर। ये दो मीटर हमने जो भी ले सकते हो आप, यहाँ पे दो मीटर ले सकते हो, दो मीटर मतलब यहाँ भी सेम होना चाहिए, यहाँ भी सेम, फिर यहाँ भी सेम और यहाँ भी सेम, मतलब दोनों ये डोरी जब आप बांधोगे तो बराबर डिस्टेंस पे होनी चाहिए। ये हो गया, ये इतना सिंपल समझ गया आप। फिर आपको क्या करना है, जैसे ये फिक्स हो जाए डोरी एक बार, फिर आपको एक काट कोना निकालना है इसका। तो आप यहां से लेके इस पॉइंट से लेके यहाँ ले लो तीन मीटर, यहाँ एक पॉइंट मार दो तीन मीटर, डोरी बांध दो एक छोटी सी। फिर यहाँ से भी चार मीटर ले लो आप, जितना आपका मन करे उतना, आप पे है भाई सब कुछ। ये चार मीटर, ये डोरी बांधी। फिर हमें क्या करना होता है, ये डिस्टेंस देखना है, मतलब एक काट कोना निकालना है ये, मतलब इसका अगर राइट एंगल सही आया। अभी कैसे निकालना है हमें, क्या करना है, फार्मूला क्या रहता है, वो रहता है हमारा under root four square plus three का स्क्वायर। ये जो इसको अगर हम करते हैं तो ये फोर का कितना हो गया सिक्सटीन, इसका कितना हो गया हमारा नाइन, फिर अंडर रूट एक मिनट, सोलह प्लस पच्चीस, ये पच्चीस हो गया, तो अंडर रूट कितना हो गया पाँच। तो मतलब हमारा यहाँ इसको अगर हम यहाँ से टेप मारेंगे यहाँ तक तो हमारा पाँच मीटर आना चाहिए। देखो अगर पाँच मीटर नहीं आया फिर क्या करना है, पाँच मीटर अगर नहीं आएगा तो आपको क्या करना है, डोरी को आगे पीछे करना है, मतलब जिस तरफ मांगता है, अगर पाँच पॉइंट कुछ मिल रहा है तो डोरी अंदर ले लेनी है यहाँ, अगर चार पॉइंट कुछ मिल रहा है तो आपको डोरी यहाँ से थोड़ी अंदर कर लेनी है, यहाँ से थोड़ी अंदर कर लेनी है। ये डिपेंड होता है आपको कितना एम एम Plaster अंदर चढ़ा रहा है, बीस एम एम, तो उसी हिसाब से करना है। ये हो गया पहला स्टेप, स्टेप वन। जब स्टेप वन हो जाए, मतलब ये काट कोना हो जाए, फिर आपको समझ आ गया, फिर आपको क्या करना है, फिर आपको Plaster लेना है। यहां से हम स्टार्ट करेंगे। फिर ये हमने एक ठैया जिसे हम बोलते हैं, ये मारा हमने ठैया Plaster का, एक एक मीटर था हमारा, तो हमारा Plaster आना चाहिए था यहाँ कितना, बीस एम एम। तो हमें क्या कितना मिलेगा जब हम टेप मारेंगे, फिर चेक करना है हमें। एक मीटर था, हजार एम एम था हमारा, तो हमें यहाँ कितना नौ सौ अस्सी एम एम मिलना चाहिए। टेप मारा, ये एक ठैया फिक्स हो गया, ठीक है। अभी आगे बढ़ते हैं, यहाँ हम एक ठैया और मार देंगे क्योंकि Plaster करना है हमें, तो पूरा पास पास रहेगा जितना सही है। तो यहाँ भी हमें कितना नौ सौ अस्सी एम एम भी करना है, तभी हमारा ये प्रॉपर एक दीवार पूरे एक से जैसा Plaster आएगा। तो इधर क्या होता है, इधर हमें थोड़ा ज्यादा माल, मतलब हमने थोड़ा इत, सेम इतना माल लगाया, हमें मिल रहा है नौ सौ साठ एम एम, मतलब हमें चाहिए कितना, नौ सौ अस्सी एम एम सेम करना है, तो हमें इसमें से और माल निकालना पड़ेगा। तो मतलब बिल्कुल थोड़ा सा माल आएगा, फिर हमें यहाँ नौ सौ अस्सी एम एम मिल जाएगा। मतलब हमें क्या करना है, मापी सेम रखनी है आपको, भले माल ज्यादा आए यहाँ पे, भले माल कम आए, तो ऐसे ही आपको पूरे रूम में करना है। फिर हम इस तरफ आएंगे, यहाँ हमने एक लगाया, हमें दो मीटर था यहाँ हमारा, तो हमारा आगे नौ सौ सत्तर, उन्नीस सौ सत्तर, मतलब तीस एम एम माल यहाँ चढ़ रहा है। फिर हम यहाँ आते हैं, यहाँ चेक करते हैं तो हमें यहाँ माल और चढ़ाना पड़ता है। मतलब क्या, एक बार जब आपका काट कोना हो जाए फिर जो मिस्त्री होगा वो खुद वहाँ माल चढ़ाता जाएगा। मतलब यहाँ अगर 20 एम एम चढ़ रहा है तो यहाँ 10 एम एम, यहाँ तो पूरा 20 एम एम ही आ जाएगा। अभी मैं आपको थोड़ा साइड पे ले चलता हूँ, जो प्रैक्टिकल वीडियो हमारी चल रही थी उसी में कंटिन्यू रखता हूँ, उसमें थोड़ा समझाता हूँ। जब नीचे नीचे हो जाता है काट कोना, फिर हम दीवार के ऊपर में कैसे करते हैं वो मैं प्लम बॉब से आपको दिखाता हूँ कैसे करते हैं, वो भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। एक बार फिर से प्रैक्टिकल देखेंगे तो थोड़ा और समझ आएगा। I know जो फ्रेशर होंगे उनको इतना आइडिया नहीं लग रहा होगा अभी इसको, तो थोड़ा साइड पे देखते हैं तो आपको शायद आइडिया आ जाए उसका।
देखो समझो इसको, जैसे मैंने थ्योरेटिकल वे से आपको बताया, ये जो हम डोरी देख रहे हैं, ये सामने देख रहे हो, एक तरफ हमने डोरी मार दी, उसको हम चेक कर रहे हैं कि ये मतलब इस साइड कितना मिलता है हमें। जैसे मैंने बताया कि एक साइड हमें मिलना चाहिए एक मीटर, तो अभी दूसरी साइड भी देखेंगे हम वैसे ही, तो हमें यहाँ भी एक मीटर मिल रहा, मतलब एक डोरी हमारी सेट हो गई। फिर हम क्या करते हैं, अब जो दूसरी डोरी है दूसरी तरफ, दो तरफ डोरी मैंने मारा था ना, आपको दिखाया था, तो हम दूसरी तरफ भी अभी चेक करेंगे कि हमें दूसरी तरफ कितना मिलता है। ये हमने रखा था एक मीटर, चलो ये हमें एक मीटर मिल गया। एक तरफ हमने दो मीटर रखा था, एक तरफ हमने एक एक मीटर रखा था, ये हमें एक मीटर हो गया। फिर हम इस तरफ भी चेक कर लेते हैं कि हमारा कितना है, ये हमारा हो गया फिर दोबारा एक मीटर। डन। मतलब इतना प्रोसीजर समझ आ गया कि हमने रूम में दो डोरी मारनी है पूरी, उनको बराबर बांधना है। जब एक बार हो जाए फिर उसके बाद हमने क्या किया था, एक तरफ हम तीन मीटर गए थे और दूसरी तरफ चार मीटर गए थे कि काट कोने के लिए। ये हम देख लेते हैं, नाप लेते हैं, ये हो गया हमारा तीन मीटर। एक बार मैं दिखा देता हूँ, थोड़ा वीडियो स्लो चल रहा है इसलिए आप देखते जाओ, फिर बीच बीच में मैं एज ए कमेंट्री आपको बताता ही जाऊँगा कि क्या कर रहा हूँ। ये हमारा हो गया तीन मीटर अभी, ठीक है। अब दूसरी तरफ हम देखेंगे, फिर वहाँ पे हमें क्या करना है, ये जैसे मैंने कहा था कि कुछ डॉट या डोरी बांध दो कि हमें पता चल जाएगी हम जब काट कोना उसका चेक करेंगे। ये हमने ले लिया तीन मीटर हमारा। अभी हम दूसरे तरफ देखेंगे, फिर हम बीच में से उसका काट कोना ले लेंगे। तो ये हो गया, तो ठीक है। अभी हमारा आ गया काट कोने की बारी।
तो दोनों का हम काट कोना जैसे हमने चेक किया था, एक तरफ हमने तीन मीटर मारा था, दूसरी तरफ चार मीटर, तो उसका जो हमने राइट एंगल निकाला था वो आया था हमारा कितना, पाँच मीटर। तो हमने वो पाँच मीटर चेक किया, जो डोरी थी आगे पीछे करनी थी वो डोरी आगे पीछे करके हम क्या करने लगे, फिर हमारा जो ठैया होता है, जो मेन पर्पस था हमें किस लिए ये सब कर रहे थे प्रोसेस, वो ठैया मैं आपको दिखाता हूँ कैसे हम लोग ठैया मारते हैं। फिर मेन चीज़ आगे वीडियो की थोड़ी आगे जाके आपको दिखेगा कि दीवार के ऊपर ठैया कैसे मारना है, मतलब नीचे तो चलो डोरी से हम मापी करके कर लेंगे। फिर ये देखो ये होता है ठैया, इसकी हेल्प से क्या होता है, जब ये ठैया लग जाता है इसकी हेल्प से पूरा Plaster होता है रूम में, और Plaster पूरा काट कोने में होता है। फिर मतलब ये नहीं है कहीं पे मतलब चा, चारों तरफ हमने क्या किया बीस बीस एम एम Plaster चढ़ा दिया। आप लोगों ने देखा होगा कि घर पे ऐसे ही करते हैं कि चारों दीवारों पे बीस बीस एम एम Plaster चढ़ा देते हैं और रूम कहीं से बड़ा छोटा हो जाता है। लेकिन इसमें क्या होगा, प्रॉपर आपको पूरे चारों तरफ एक जैसा, मतलब रूम जब नापोगे तो चारों कोने आप अगर नापोगे तो बराबर मिलेंगे। देखो ऐसे ये प्रोसेस किया जाता है, आप देखते जाओ।
अब पूरी हर जगह जहाँ जहाँ डोरी हुई वहीं से मापी करके डोरी के साथ हर दीवार में, मतलब जिस साइड डोरी मारी हुई है उस साइड उतना ही Plaster हमें चढ़ाते जाना है, बराबर Plaster आना चाहिए। भले कहीं तीस एम एम आए कहीं बीस एम एम आए, लेकिन वो एक ही लेवल में सब Plaster होना चाहिए। ये तो हो गया नीचे का भाग। जब नीचे में हम करते हैं, जैसे मिस्त्री कर रहे हैं, एक डोरी से नापा इस तरफ, अब दूसरी तरफ देखेंगे हम यहाँ, तो सेम हमें दोनों तरफ वैल्यू मिलनी चाहिए। जब एक बार यहाँ कम मिल, वैल्यू मिली तो मिस्त्री ने फिर से उस पर माल मार के फिर से उसको किया तो बराबर मतलब वैल्यू उसमें आ गई, मतलब उस दीवार पे सेम Plaster चढ़ेगा पूरा ऊपर से नीचे तक। ये तो हो गया मतलब जहाँ डोरी है। फिर जब हम डोरी के बीच में करेंगे तो उसके लिए हम दोनों काट ठैये पे मतलब डोरी बांध देंगे और उसके बीच बीच में माल मारते जाएंगे। आप देखते जाओ प्रोसेस, फिर मैं थोड़ा आगे जाके आपको दिखाने वाला हूँ। देखो जो ऊपर का होगा उसको कैसे करेंगे, मतलब जो हमारा प्लम बॉब होता है उसकी हेल्प से हम नीचे जो हम मार चुके हैं उसकी हेल्प से हम ऊपर प्लम बॉब से कर देंगे। जैसे आप देख रहे हो, मैं दिखा देता हूँ आपको। देखो देखो ये प्रोसेस रहता है पूरा जो Plaster का हम ठैया मारते हैं। I hope आपको समझ आया होगा, थ्योरेटिकली से नहीं तो प्रैक्टिकली, या प्रैक्टिकली से नहीं तो थ्योरेटिकली। अगर नहीं समझ आया कमेंट करना, मैं फिर से वीडियो ले आऊँगा, पॉसिबल होगा तो लाइव वीडियो आपके लिए लाऊंगा। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर कर रखो, ऐसी प्रैक्टिकल नॉलेज आपको मिलते रहेंगे। शाम को आपको फिर पे स्टील चेकिंग पे एक वीडियो मिलने वाला है, तो उसके लिए प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करो।